आप हैं bihar samvaddata के साथ और मैं हूं मनोज चतुर्वेदी। लोकसभा 2024 का चुनाव नजदीक आते जा रहा है। एक तरफ इंडी गठबंधन, दूसरे तरफ एनडीए गठबंधन। खास करके बात करेंगे bihar की। आखिर bihar में सीटों का बंटवारा कैसे होगा? तमाम दलों के जो नेता हैं, ललन सिंह से लेकर लालू यादव, Nitish के करीबी संजय झा, कह रहे हैं कि एकदम साहब 15 जनवरी तक सब कुछ जो है वो अब रास्ते पे आ जाएगा। लेकिन इतना ये आसान भी नहीं है जितना नेता मीडिया और कैमरे के सामने बोल दे रहे हैं कि बस साहब हो जाएगा, कहीं कोई नाराजगी नहीं, कहीं कोई कुछ भी नहीं। कल ही की बात हम यदि आपको बता दें तो इंडी गठबंधन ने संसद में घटी घटनाओं के विरोध में पूरे भारत में विरोध मार्च निकाला। राजद ने अपनी ताकत दिखाई, तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। राजद ने अपनी ताकत दिखाई, कांग्रेस मुट्ठी भर लोगों को लेकर जो उसके पास है bihar में, खास करके patna में, मुट्ठी भर लोगों को लेकर उसके नेता अखिलेश प्रसाद सिंह सड़कों पे उतरे। माले ने भी अपनी ताकत दिखाने की कोशिश निश्चित तौर पर की, लेकिन जदयू कहीं टाए टाए फिस रहा। जदयू का कोई भी बड़ा नेता सड़क पर नहीं दिखा। न जदयू के कार्यकर्ता ही कुछ उतरे थे, साथ देना है भाई, इंडिया गठबंधन में है, साथ देना है, Nitish कुमार को प्रधानमंत्री बनना है, लेकिन नाराजगी तो निश्चित तौर पर दिखी। जदयू अपने को पीछे रख के चला। जैसे ही विरोध मार्च खत्म हुआ, जो हमारे सूत्र बताते हैं, राहुल गांधी ने फोन किया Nitish कुमार को। ये कल की बात मैं बता दे रहा हूं आपको। Nitish कुमार को राहुल गांधी ने फोन किया, तेजस्वी यादव दौड़े दौड़े पहुंचे Nitish कुमार के घर। अंदर कमरे में बातें हुई। सूत्रों ने बताया कि मंत्रिमंडल विस्तार पर चर्चा हुई, लेकिन चर्चा कहीं ना कहीं सीटों पर भी निश्चित तौर पर हुई होगी।
2019 की यदि हम बात कर लें तो 2019 में बीजेपी ने 17, जदयू ने 16, कांग्रेस ने एक और एलजेपी ने छह सीटें जीत ली थी। अब यहां इस बार परिदृश्य क्या होगा, क्योंकि एनडीए गठबंधन में कौन-कौन लोग रहेंगे ये तो क्लियर है। चिराग पासवान क्या एनडीए का हिस्सा होंगे नहीं होंगे, अभी तक ये पूरी तस्वीर कहीं साफ नहीं हो रही है। क्या जदयू जिन सत्रह सीटों पर चुनाव, माने उसके सांसद सोलह सीटों पर, सॉरी सोलह सीटों पर उसके जो सांसद जीते थे, वो क्या फिर से सोलह सीटें जदयू लेना चाहेगी, या जहां उसके सांसद दो नंबर पर रहे वो सीटें जदयू लेना चाहेगी? सूत्र बता रहे हैं चलेगी तो लालू की ही चलेगी। सूत्र ये भी बता रहे हैं कि दस सीटों से ज्यादा जदयू को देने के मूड में कहीं भी नहीं है लालू प्रसाद यादव, क्योंकि कुछ सीटें वो जदयू से काटेंगे, कुछ अपनी, उनके पास तो कोई सांसद था ही नहीं, कुछ अपनी शहादत देंगे, तब जाके माले से लेकर, माने कम्युनिस्ट पार्टी से लेकर कांग्रेस की मांग जो है वो पूरी की जा सकती है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह भी है कि सीपीएम जहां से थी, जहां से चुनाव लड़ी थी, सीपीएम भी उन्हीं सीटों पर, सीपीआई माले उन्हीं सीटों पर दावेदारी कर रही है। अब जैसा मैं कुछ उदाहरण आपको दे दूं, वाल्मीकि नगर से जदयू है, वाल्मीकि नगर सीट की मार्जिन जो थी तीन लाख पैंतालीस चौवन हजार छह सौ सोलह वोट से जो है विद्यानाथ प्रसाद महतो ने जीता था वाल्मीकि नगर से। वाल्मीकि नगर सीट किसी भी शर्त पर जदयू नहीं छोड़ना चाहेगी, क्योंकि तीन लाख चौवन हजार छह सौ सोलह की मार्जिन कम नहीं होती है।
और शाश्वत केदार जो है कांग्रेस के दूसरे नंबर पे वहां पे रहे। कांग्रेस भी कहेगी कि मेरी दावेदारी अब रहेगी भाई, क्योंकि हमने जो है दो लाख अड़तालीस हज़ार चौवालीस वोट उनको मिले थे, टोटल वोट पड़े थे छः लाख दो हज़ार छः सौ साठ। वाल्मीकि नगर की बात मैं कर लूँ तो पश्चिम चंपारण संजय जायसवाल ही हैं, पूर्वी चंपारण राधा मोहन सिंह ही हैं, शिवहर रामा देवी। शिवहर पे अब जो है आरजेडी दूसरे नंबर पे थी वहां। शिवहर आरजेडी कभी भी नहीं छोड़ेगी। नीतीश कुमार का पत्ता वहां भी कटेगा जदयू का, यानी कि जदयू का। सीतामढ़ी सुनील कुमार पिंटू हैं आरजेडी के। और मैं आपको बता दूं कि पिछले दिनों देवेश चंद्र चौधरी विधान परिषद के जो हैं उपाध्यक्ष हैं, विधान परिषद के नेता हैं, और पिछले दिनों सीतामढ़ी वो गए थे और वहाँ उन्होंने कह दिया एक बात कि मुझे नीतीश कुमार से परमिशन मिल गई है और मैं यहाँ से चुनाव लड़ूंगा। अब आप समझ सकते हैं आरजेडी वहाँ भी रहेगी। झंझारपुर रामप्रीत मंडल आरजेडी मात्र वहां तीन लाख बयालीस हजार नौ सौ इक्यावन वोटों से हारी है। तमाम ये सीटें ऐसी हैं। सिवान आरजेडी छोड़ देना चाहेगी, चलिए नीतीश कुमार आपकी सीट है आप लड़िए, क्योंकि वहां शहाबुद्दीन वाला मामला फंसेगा। पाटलिपुत्रा लालू यादव कह चुके हैं, क्योंकि पाटलिपुत्रा सीट लालू यादव के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। रामकृपाल यादव को किसी तरीके से वो हराना चाहते हैं, पटकनी देना चाहते हैं। पाटलिपुत्रा वो कह दिए कि पाटलिपुत्रा मैं लड़ूंगा और लड़ेंगे भी लालू यादव। अब बात बची पटना साहिब, कायस्थों की सीट है, कितना भी आप उधर से वोट लेकर आइए कोई फर्क नहीं पड़ता, पटना आते आते सब बराबर हो जाता है। पटना साहिब पर बीजेपी को इस बार थोड़ा सा नाको चना चबाना पड़ेगा, क्योंकि रविशंकर प्रसाद की छवि इस बार कोई बहुत अच्छी नहीं बनी है पटना साहिब सीट से। जो खबरें हमारे सूत्र, हमारे खबरी जो दे रहे हैं, लालू यादव 10 सीटें ही देंगे।
हमने आपको आज वाल्मीकि नगर बता दिया, लालू नहीं छोड़ेंगे। उसके बाद शिवहर, लालू नहीं छोड़ेंगे। अररिया बॉर्डर है, लालू नहीं छोड़ेंगे। मधेपुरा नहीं छोड़ेंगे लालू, यादवों का गढ़, शरद यादव आपको याद होगा। दरभंगा, दरभंगा को लालू छोड़ सकते हैं, जाइए जदयू वाले आप लड़िए दरभंगा, क्योंकि गोपाल जी ठाकुर वहां भाजपा के हैं और उनकी बहुत अच्छी पकड़ है। दरभंगा लालू छोड़ेंगे क्योंकि दो नंबर पे थे, कहेंगे जाइए आप लड़ लीजिए। अब सबसे बड़ी बात ये आएगी, हम आपको एक चीज और बता दें कि पिछले चुनाव में 2019 में क्या हुआ था, वोट परसेंटेज कैसे क्या हुआ था जिससे इतना उथल-पुथल मचा कि लालू को एक भी सीट नहीं आई। अब यदि हम आपको ये पूरा बता दें आंकड़े कैसे हैं, ये आंकड़े पूरे, तो आपको इसे इस तरीके से समझना पड़ेगा। भारतीय जनता पार्टी जो है तेईस दशमलव पांच आठ प्रतिशत वोट उसे मिला था, जबकि यहां भी वो चेंज हो गई थी, पांच दशमलव आठ दो प्रतिशत वोट जो है भारतीय जनता पार्टी का गिरा था, तब वो तेईस दशमलव पांच आठ गिरा था, मिला था। उसके बाद भी जो है सत्रह सीटें उसे मिली, पांच बदलाव हो गए थे, समझ सकते हैं आप, पांच प्रतिशत का करीब बदलाव हुआ था। जदयू को इक्कीस दशमलव आठ एक प्रतिशत वोट मिला था और उसका वोट शेयर जो है छह दशमलव एक प्रतिशत बढ़ गया था भाजपा के साथ रहने से। लोक जनशक्ति पार्टी की यदि हम बात कर लें, मात्र सात दशमलव आठ छह प्रतिशत वोट मिला, एक दशमलव चार छह प्रतिशत वोट बढ़ा था उसका 2014 के मुकाबले, और सात दशमलव आठ छह प्रतिशत पर ही उसने मार लिया था सीटें, पांच सीटें उसने मार ली थी।
कांग्रेस की बात यदि कर लें, सात दशमलव सात शून्य प्रतिशत वोट मिला था, दशमलव सात शून्य प्रतिशत वोट, यानी कोई बहुत ज्यादा अंतर नहीं रहा था और उसको एक सीट मिली थी। अब सबसे बड़ी बात जो है कि एनडीए को, एनडीए ने 40 सीटों पर चुनाव लड़ा, 9 सीटें दोनों के खाते में ज्यादा आ गई थी और तिरपन दशमलव दो पांच प्रतिशत वोट जो है पूरे बिहार में मिला था एनडीए को। महागठबंधन की यदि हम बात करें, उनतालीस सीटों पर चुनाव लड़ी थी, एक सीट सिर्फ मिला कांग्रेस को, छह सीटों का वहां अंतर आ गया और तीस दशमलव सात छह प्रतिशत वोट जो है वो महागठबंधन को मिला था। लेफ्ट फ्रंट की यदि बात कर लें, सत्रह उन्नीस कैंडिडेट थे, एक भी सीट नहीं जीत पाए और दो दशमलव दो एक प्रतिशत का वोट मिला था उनको और नोटा में दो प्रतिशत वोट चला गया था। टोटल जो है महागठबंधन को यदि हम बता दें, एनडीए को करीब दो करोड़ सत्रह लाख उनतीस हजार दो सौ छियालीस वोट मिले थे, वहीं लेफ्ट फ्रंट को नौ लाख दो हजार पांच सौ तेईस वोट मिले थे। सारे आंकड़ों को हम हमेशा याद आपको दिलाते रहेंगे। आज हमने आपको कुछ सीटों के बारे में बताया, लेकिन पेच बड़ा फंसा हुआ है बिहार में। अभी हमने आपको सिर्फ चार सीटों के बारे में बताया, लेकिन पेच बहुत फंसा है और ये पेच कैसे खुलेगा इसकी जानकारी किसी को नहीं है। अगली खबर में आपको हम लेकर आएंगे कि औरंगाबाद साइड की जो सीटें हैं वो किसके तरफ जाएंगी, लालू कितनी छोड़ेंगे। जैसे सूत्र हमारे बता दिए हैं कि दस से ज्यादा लालू देंगे नहीं, क्योंकि नौ सीटों पर सीपीआईएम अपनी दावेदारी, माने कम्युनिस्ट पार्टियां अपनी दावेदारी कर रही हैं, कांग्रेस भी नौ पर ही अड़ी है। फिर क्या होगा इंडी गठबंधन का बिहार में? ये सिर्फ बात मैं बिहार की कर रहा हूं, वक्त बताएगा, इंतजार करें हम भी, लेकिन बताते हम ये चलेंगे कि कौन सी सीटों पर एक एक सीट का हम आंकड़ा आपको बताएंगे और आज से ये कार्यक्रम हमने शुरू कर दिया। एक एक सीटों का आंकड़ा हम बताएंगे कि किसको कितने वोट उस सीट पर मिले थे, कौन भारी पड़ गया था, क्या कुछ हुआ था वहां पर, एक एक सीट का आंकड़ा। और हमारे एक्सपर्ट प्रतीक राय, जिनके पास bihar के तमाम बिरादरियों के आंकड़े हैं, वो भी हमसे जुड़ेंगे अगली खबर में। एक एक खबर, एक एक सीटों की आपको बताएंगे। रोज एक सीट की हम गणना कर देंगे कि यहां क्या हो सकता है, क्या संभावनाएं यहां बनेंगी। हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।